अगर आप डिविडेंड के लिए शेयर बाई करना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए स्पेशल होने वाला है, क्योंकि CG power industry solution finally यहाँ पे अनाउंसमेंट कर चुका है, ये अपने शेयर होल्डरों को डिविडेंड देने वाला है। तो ये अपने ये डिविडेंड कितना देगा, डिविडेंड का एक्स डेट क्या है, रिकॉर्ड डेट क्या है, वो हम इस वीडियो में आपके साथ शेयर करेंगे। और कब तक आप शेयर को बाई करके रखेंगे तो आप डिविडेंड के हकदार हो जाएंगे, वो भी हम इस वीडियो में कवर करेंगे। और दोस्तों सीजी पावर का क्या फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग है वो भी हम इस वीडियो में चेक करेंगे। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले चैनल पे अपने हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो एक समय 2003 में ये शेयर का प्राइस था दो रुपए के आसपास। 2003 में दो रुपए का शेयर आज के डेट में ये करीब तीन सौ रुपए के आसपास ट्रेड कर रहा है। लेकिन कुछ समय पहले ये शेयर गिरा था, 2020 में करीब पाँच रुपए के आसपास चला गया था। लेकिन 2020 और दो साल में ये शेयर ने करीब बहुत अच्छा खासा रिटर्न दिया है। दो साल में ये शेयर का प्राइस तीन सौ रुपये के आसपास चला गया। तो दोस्तों चलिए जानते हैं क्या इनका फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग है। तो मार्केट कैप देखेंगे तो पैंतालीस हज़ार आठ सौ इक्कीस करोड़ के आसपास है, अच्छा खासा मार्केट कैप है। रिटर्न ऑन इक्विटी एक सौ अंठानवे पॉइंट एट थ्री परसेंट है। पी बाई ई रेशियो है उनहत्तर point two seven, earning per share four point three five है। पी बाई बी रेशियो है तैंतालीस पॉइंट वन थ्री। डिविडेंड यील्ड, ये डिविडेंड यील्ड यहाँ पे नहीं शो कर रहा है, लेकिन दोस्तों हम आपके साथ शेयर करेंगे ये पिछले एक सालों से कितना डिविडेंड दिया है और इस बार कितना डिविडेंड देने वाला है वो हम आपके साथ शेयर करेंगे। इंडस्ट्रीज पी वाई है उनचालीस पॉइंट टू सेवन, बुक वैल्यू है आठ point eight four, डेप्ट ऑफ इक्विटी zero point one eight का इस पे कर्जा है, मतलब अपने इक्विटी से बहुत कम कर्जा है, तो डेप्ट फ्री आप इसे मान सकते हैं। फेस वैल्यू दो है। और फाइनेंशियल प्रॉफिट में देखेंगे तो 2018 में इनको लॉस हुआ था सात सौ उन्नीस करोड़ का, और 2019 में भी 504 करोड़ का लॉस हुआ था, और 2020 में 1324 करोड़ का लॉस हुआ था। इसीलिए शेयर प्राइस आपको पाँच रुपए के आसपास ट्रेड करने को दिखने को मिल रहा था 2020 में। लेकिन 2021 में बारह सौ पंचानवे करोड़ का प्रॉफिट हुआ। तो ये जितना शेयर प्राइस नीचे की ओर था पाँच रुपए के आसपास था, लेकिन धीरे धीरे ऊपर की ओर शेयर प्राइस जाने लगा। और 2022 आते आते 913 करोड़ का 2022 में प्रॉफिट हुआ। अभी के टाइम में ये शेयर प्राइस तीन सौ रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है। चलिए जानते हैं इनका जो प्रमोटर का होल्डिंग है वो कैसा है। प्रमोटर का होल्डिंग चेक करेंगे तो अंठावन पॉइंट वन टू परसेंट है। प्रमोटर का होल्डिंग अच्छा खासा। रिटेल हम और आप जैसे जनता इसमें इन्वेस्टर है चौबीस पॉइंट जीरो सेवन परसेंट, एफ आई है बारह point nine five percent, mutual fund mutual fund भी है इसमें four point eight six percent, other domestic है जीरो पॉइंट जीरो जीरो परसेंट। तो चलिए इनका जो क्वार्टरली रिजल्ट एक सालों से क्या अच्छे आ रहे हैं वो भी हम लोग कवर करने के बाद ही डिविडेंड के बारे में जानेंगे। इनको 2021 में जो क्वार्टरली रिजल्ट आया था उसमें 208 करोड़ का प्रॉफिट हुआ था। उसके बाद मार्च 2022 में जो क्वार्टरली रिजल्ट आया उसमें एक सौ इकहत्तर करोड़ का प्रॉफिट हुआ। जून 2022 में एक सौ बानवे करोड़ का प्रॉफिट हुआ। सितंबर 2022 में 260 करोड़ का प्रॉफिट हुआ है। और दिसंबर 2022 जो इस बार जो क्वार्टरली रिजल्ट आया था 10 दिन पहले, उसमें दो सौ छिहत्तर करोड़ का प्रॉफिट हुआ था। मतलब लगातार एक सालों से क्वार्टरली रिजल्ट में प्रॉफिट यहाँ पे दिखने को मिल रहा है। तो चलिए दोस्तों देर किए हुए बिना हम डिविडेंड का एक डेट जान लेते हैं, कब तक आप शेयर को बाई करके रखेंगे तो आप डिविडेंड के हकदार हो जाएंगे। तो फाइनली यहाँ पे अपकमिंग डेट निकल कर आ चुका है। एक्स डेट है 15 मार्च 2023 और रिकॉर्ड डेट होगा चौदह मार्च 2023 और डिविडेंड वैल्यू होगा एक रुपया पाँच पैसा के आसपास, मान लीजिए पाँच पैसा नहीं पचास पैसा के आसपास, और डेढ़ रुपये के आसपास ये अपने शेयर होल्डरों को डिविडेंड देगा और डिविडेंड परसेंटेज होगा पचहत्तर परसेंट के आसपास। तो दोस्तों वीडियो सिर्फ एजुकेशनल पर्पस के लिए, इन्वेस्टमेंट अपने रिस्क पे करें। इन्वेस्ट करने से पहले आप खुद से भी एक बार रिसर्च जरूर करें और कभी भी लोन लेकर इन्वेस्टमेंट ना करें क्योंकि आप मुसीबत में फंस सकते हैं। और दोस्तों वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो लाइक मारिएगा और चैनल पे अपने हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा क्योंकि हमारे एक स्टॉक का फंडामेंटल टेक्निकल एनालिसिस करते रहते हैं। चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही, बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम।